नमस्कार मित्रों आपका NIUS स्टुडियो में स्वागत है मैं डाक्टर नपेन्वी सिंग दच्छन विहार केंदरी विश्विद्याले आज आप से मैं कोर्स कोर्ट संख्या 507 के ग्राम सिक्षा समित्य विशय पर चर्चा करूँगा जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सिक्षा और समुदाय का अनुनाश्षित संबंध है अगर सिक्षा में कोई प्रभाव पढ़ता है या किसी परिवर्तन का परिवर्तन आता है तो समुदाय और समाज पर भी उसका परिवर्तन सभाविक रूप से होगा या समुदाय या समाज में किसी प्रिकार का कोई परिवर्दन होता है तो निश्यत रूप से सिक्षा में भी उसका परिवर्दन आपको देखने को मिलेगा चुकि समाज अपनी आउशक्ताओं के अनुरूप ही सिक्षा कर नियोजन करता है तो निश्यत रूप से समाज में अधी कोई परिवर्तन आता है तो उसका प्रभाव सिक्षा पर्मी देखने को मिलता है जैसे आज के आधुनी क्यूग में हम देख रहे हैं कि कम्पूटर या लैप्टॉप आज समय के आउशकताएं हैं तो निश्यत रूप से सिक्षा के पाठकरम में भी इन चीजों को सामिल कर लिया गया है इसी कारण सिक्षा में समुदाय की प्रतिभाकता लेने का सदय प्रयास किया जाता रहा है कि समुदाय के जितना आधिक से अधिक प्रतिभाकता सिक्षा मिली जा सके उतना ही सिक्षा के लिए और समुदाय दोनों के लिए बहतर होगा और यह प्रियास किया जाता है कि समुदाय के चुने हुए प्रत्निदियों वह अभिवाकों की प्रत्यच सहभाकिता को सुनश्चित करने के लिए समय समय पर सरकार के द्वारा या राज सरकारों द्वारा निरंतर प्रयाश किये जाते रहे हैं जिसके के द्वारा चुने हुए प्रतिदी हैं जो लोगों के द्वारा चुने गए हैं वो सिक्षा विवस्ता में प्रतिभाग करें और उसके दिशा और दिशा के निधारन में अपना सहयोग करें इन प्रियाशों के प्रति मूल भावना यह थी कि समुदाय के सभी लोग अपने बक्चों की सिक्षा विवस्ता के प्रति सजग हों, जागरूख हों और प्रियासरत हों अर्थात प्रतेक माता पिता अपने उत्तरदायत को समझें या उस ग्राम सभा या गाउं में रहने वाले जो लोग हैं, समुदाय के रहने वाले लोग हैं, वह लोग भी सिक्षा के प्रति जागरूख हों और सिक्षा विवस्ता उस ग्राम परिदी में सुचारू रूप में या सही प्रकार से चल रही है, इसकी जाच करते अबिभावकों की सक्री सहबाकिता विद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्दक्ता रिक्ति का सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर fermented क्या जाए उसं सभी लोग जानते हैं बहरत में लोकतांत्रिक शाषर्ण व्यवास्था को अपनाया गया है कि शाषन में जो अधिकार हैं वो एक स्थान पर केंदित ना करकर उनको क्रमबद रूप में हर एक इस्थार पर प्रदान किया बाकता लेने हैं तू सर्व सिक्षा अभियान में कारिकम कार्यानवयन के प्रबंदकी राचा के अंतरगत ग्राम सिक्षा समित को महत्त पूर्ण स्थान दिया गया और इस विकेंदी क्रित प्रबंदकी विवस्ता के अंतरगत ग्राम सिक्षा समित को गठित करने का ग्राम सिक्षा समिती यह एक नया संप्रत्य है यद्द्य पिस्थे पूर्व हमारे यहां प्राचीन काल में इस्थानी श्वाशाशन के माध्यम से प्रारंबी के सिक्षा की विवस्ता की जाती रही है जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि वैदिक काल से लेकर बिटिस काल तक हमारे यहां सिक्षा किसी ने किसी रूप में चलती रही है चाहिए वेक्दिकत प्रयाशों के रूप में चलती रही हो या संस्थागत प्रयाश के रूप में चलती रही हो इन सारे प्रयाशों द्वारा कहीं ने कहीं यह प्रयाश किया जाता रहा कि सिक्षा प्रारंब पपने देश में पूल रूप में लागू नहीं हो सके जिसके कारण Education for All सबी के लिए सिक्षा की वेवस्ता के अंतरगत वर्ष 2000 में लाया गया सर्व सिक्षा वियान के अंतरगत इस प्रवधान को विशेश रूप से रखा गया कि शमुदाय की अदिक से अदिक प्रतिबागिता सिक्षा वेवस्ता में ली आ सके विशेस रूप से प्रात्मिक सिक्षा में इसलिए ग्राम सिक्षा समित्य के निर्मान का सुझहाओ दिया गया और आज आप देख सकते हैं कि लगबग प्रतेग गाउं में ग्राम सिक्षा समित्यों का निर्मान किया जा रहा है वो सकता है कि ग्राम सिक्षा समित्यां उतने अच्छी प्रकार से कार ना कर रही हो लेकिन प्रतेक गाउं में ग्राम सिक्षा समित्यां आपको मिलेगी जिसमें से कुरूच सिक्षा समित्यां ऐसी हैं जिनके कारणों को अक्सार आप समाचार पत्रों में पढ़ने को आपको म अध्यच कौन वेक्टिवन सकता है इसका नsocial किया गया कि जो ग्राम सभा का प्रधान हुगा या जो प्रभन्चैत का प्रवुक होगा विव्यक्ति ही इस समिति का अध्याग्च होगा वे व्यक्ति ही इस समिति का अध्यक्ष होगा सच्यू के लिए यह ने धारित किया गया कि जो प्रधाना अध्यापक होगा यह हो सकता है कि किसी गाम सभा में या पंचाय चेतर में एक सधिक विद्धाले हो तो वहाँ पर जो वरिष्ट अध्यापक या वरिष्ट प्रधानाचार होगा उस व्यक्ति को ही इस समिति में सच्यू निउक्त किया जाएगा इसके अतरिक तीन सदश्यों की निउक्ति की बात कहीगे इन तीन सदश्यों में कम से कम एक महिला का होना नितान तावश्चक माना गया बाकी बच्चे दो सदश्यों में माना गया कि यदि ग्राम शवा में या ग्राम शमुदाय में अनसूचित जन जाती या पिछड़े वर्ग या अनकिसी वर्ग के समुदाय के लोगों का उचित प्रतिनिदित है तो उन्हें भी सदश्य के रूप में ग्राम सिक्षा समित में सामिल किया जाना चाहिए जिससे कि समुदाय के सभी लोगों को उचित प्रतिनिदित इस समित में मिल सके सबसे पहला उद्देश यह है कि गाउं में प्रात्मिक सिक्षा के विकास में रुची रखने वाले समर्पितियों समय देने वाले व्यक्तियों को सिक्षा समित में सामिल होने का आउशर प्रदान करना अर्थात ऐसे व्यक्तियों का सिक्षा समिति में चैन किया जाए या निक्त किया जाए जो व्यक्ति वास्तिक रूप में सिक्षा के प्रदी रुची रखते हों उसके विकास में सहयोग प्रदान कर सकते हों उसके लिए समर्पन की भावना रखते हों और उसके लिए समय देन को तयार हूं कि चुकि जब तक रूची वाला व्यक्ति नहीं इस समिति में आएगा तब तक हो सकता है कि वह समिति सही प्रकार से कार ना कर सके इसलिए विशेश रूप से ध्यान रख्या गया कि इसमें रूची और समरपन की भावना रखने वाले व्यक्तियों को इस समिति के अंतरगत रखा जाएं दूसरा के है विद्ञालें में विद्यार्टियों के सत्प्रस्ट्चत ना मंगण ठ्यराओ रहैं रथात उनका पूर्णु रूप से नामंकन हो, घॉन के सभी बच्चों का नामंकन विद्याला के बच्चा एक से पांस तक क्ष है, तो उस विद्याला वे अपनी सिक्षण को कूंड करें ऐसा नहों कि सिक्षा बीच में ही छोड़ कर चला जाए किसी कारण तो यह उत्तरदायत है कि यह ध्यान रखना कि बच्चा यह दि कक्षा-एग में परवेस करता है तो कक्षा-पांस तक की सिक्षा-पूंड करें कठचा-शे नहीं किसी प्रिकार की गिरावत ना आने पाए और उसके लिए जो भी समभावित समाधान आ उपाए हो उनको अपनाई जाने के आशक्ता बन जाती है कि अगला उदेश्चे विद्याले यह विद्यालें में गुणव्त्त यह को प्रदान की रहें और साती साथ उनके उपलब्द इस्तर में व्रद्धी होती रहें विद्याले के संचालन में राज सरकार के दिशा निर्देशों के अनुपालना का अलोकन करना अर्था राज सरकार के समय समय पर जो भी आदेश आते हैं या जो दिशा निर्देश प्रदान के जाते हैं विद्याले में उन दिशा निर्देशों या उन नीमों या उन आदेशों का पालन सही प्रकार से हो रहा है या नहीं हो रहा यह भी जांच करते रहना अलोकन करते रहना अगला उदेश है शमुदाय के वन्चित वर्गों या था महिला, अन्सूचित जाती, अन्सूचित जन जाती, आधिको समुचित प्रटन दित्त देकर विध्याले समाज से जोड़ना है जैसा कि मैंने पहले भी आपसे चर्चा भी कुछ दिर पहले की थी कि विध्याले में एक यह भी उत्तर दाईत माना गया इस सर्वसिक्षा अभियान के अंतरगत कि लेंगिक विशम्ता हैं या जो समाजिक विशम्ता हैं उनको भी समाज से दूर किया जाए इस कारण यह ध्यान रखने की आउशक्ता है इसमें बताई गई कि समिति में हर एक वर्ग का उचित प्रतिनिदित्तू समिति में दिया जाना चाहिए ग्राम सिक्षा समित के कार योम दाईतू ग्राम शबा या पंचायत छेत्र में बेसिक विद्यालियों की स्थापना करना प्रशाशन नियंत्रन योम प्रबंधन करना बेसिक विद्यालियों शतात पर है प्रात्मिक स्थर के और उच प्रात्मिक स्थर तक के विद्यालियों की स्थापना करना जिस ग्राम में जिस आवशक्ता है यदि विद्याले पहले से वहां पर इस्थापित हैं तो वह विद्याले सुचार रूप में चलना है कि नहीं चलना है या उनमें किसी प्रकार की किसी प्रबंधन की आवशक्ता है तो उनमें सहयोग प्रदान करना और साथ ही साथ उनके प्रशाशन में सहयोग प्रदान करना विद्यालों के विकास प्रशार और सुधार के लिए योजनाय त्यार करना और उनका क्रियानवयन करना विद्याले विकास के लिए जो भी आवशक्ताय हूं उनकी पूर्ति करने में शहयोग करना और प्रते एक वर्ष यह प्रयास करना कि सत्र के प्रारम होने से पूर भी विकास यूजनाओं का निर्मान कर लेना और उन विकास यूजनाओं को इस परकार से लागू करना या अनुपालना में लाना कि जिससे किसी प्रकार से छब विवस्ता में कोई प्रभाव ना पड़ें साथ ये भी देखना कि जो योजनाय बनाई गई उनका जो क्रियानवन उसी रूप में हो रहा है या नहीं हो रहा है जिस रूप में उनको बनाया गया था अठाथ अपने उद्धिशों को किस इस तर तक वे पूर्ति कर रही है ये भी जांस करना विद्ध्याले के संसादनों उपस्करों में सुधार है तुग ग्राम सभा या पंचायत को सुझाओ देना जैसे विद्याले में बहुत संसाधन कई विद्यालों मैंसे आता है कि बहुत अत्रिक्त भूमी होती है तो उस अत्रिक्त भूमी का किस प्रकार उपयोग लिए आ सके या विद्याले के जो भी सेच्छिनिक संसाधन है उन संसाधनों को किस प्रकार से संरच्छित रखा जाए इसके लिए ग्राम सभा या ग्राम पंचायत को सुझाओ देना साथ इसाथ अगर अत्रिक संसाधनों की आउशकता पढ़ रही है तो उनकी पूर्ति के लिए भी समिति को सुझाओ देना यदि विद्याले अपने वित्ती खर्चों से उनकी पूर्ति नहीं कर सकता है अगला कार है विद्याले के दैनिक कार्रों के अनुपालन में सहयोग प्रदान करना विद्याले के जो भी देनिक कार्ण हैं, जैसे वहाँ पे सिछण कार्ण होता है, मिड़े मील है, या खेल कूत कायोजन किया जाता है इस प्रकार के कार्णों में यदि किसी प्रकार के सहयोग की आवशकता हो, तो उनमें सहयोग प्रदान करना समित्य के माद्यम से कुछ वेक्तियों को निक्ति के आए सकता है, या समित्य के लोग खुद भी सहयोग पदान कर सकते हैं विद्याले में सिछकों कर्मचारियों की समय पालानियों मुपस्तिती को सुरश्चित कराना अक्सर यह देखा जाता है कि प्रात्मिक स्तर के विद्यालों में, ग्रामीर आंचलों में सिक्षक या कमचारी समय से नहीं जाते हैं, बहुत सारे सिक्षक विद्याले ही नहीं जाते हैं तो यह सारी चीजें ग्राम सिक्षा समित का उत्तरदाइत हैं कि इन चीजों की monitoring करें और या देखें कि सिक्षक क्यों करमचारी विद्धयले में समय उनलूप आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं तो किन कारणों से नहीं आ रहे हैं इनकी जाज करना और सम्मंदित सिक्षा अधिकारी को इन चीजों से अउगत कराना ग्रामशभा या पंचायच्षेत्र की सीमाओं के अंदर सिक्षक या करमचारी द्वारा आ विहित कृत्य करने पर लगुडंड देने की सिपारिस करना ग्राम सभा या पंचायत शेत्र के अंतरगत यदि कोई सिक्चक या कर्मचारी कुछ इस प्रकार का क्रत्य कर देता है जो उसके द्वारा विहित नहीं माना गया है तो उसके लिए पंचायत या ग्राम सभा लगू डंड दे सकती है वह डंड आर्थिक रूप में ही होगा किसी भी प्रकार से वह डंड सारेरिक रूप में नहीं दियाया सकता अर्थार जैसे एक दिन की वेतन की कटोती कर देना या 500 या 100 रुपय का जुरवाना लगा देना इस प्रकार के डंड दियाया सकते हैं सारेरिक डंड किसी भी प्रकार से नहीं दिया सकता है अगला उतरदाइत है बेसिक सिक्चा से सम्मंदित ऐशे कृत्तों को करना जो राज सरकार द्वारा निर्धारित किये जाएं कराम सिक्षा समिति का यतरदायत है कि राज सरकार की जो भी दिशा निर्देश है या जो आदेश हैं उनका अनुपालन सुचारों रूप में बेसिक सिक्षा के लिए विध्यालयों में किया जा रहा है इसकी जाच करते रहना यदिकिनी निम्यों में किसी प्रकार के कोताही या धिलाई बढ़ती जा रही है तो संबंदित प्रधानाध्यापक या हेड मास्टर या सेक्षकों को इस संदर में सुझाव देना कि किसी भी प्रकार से सरकार के आदेशों का अनुपालन बेसिक सिक्षा के अंतरगर्ट पून रूप में किया जाना चाहिए विद्याले के विकासियुम सेक्षिक वातावरण के सुद्रणता हे तू वित्तियुम गैर वित्तियुपायों को संपादित करना वित्तियुपायों से पर रहिया है कि सरकार के जोरा जो धन्राशी विद्याले को दी जाती है और विद्याले कई बार अपने संसाद्नों द्वारा भी धनो पार्जन करते हैं जैसे विद्यालय के अतरिक्द भूमी है तो वहाँ पर किनी फशंदों का उगाया गया उसके फ़लसुरूप उन फशनों के बेचने के फ़लसुरूप जो धनराशी आई उससे कही ने कही विद्यालय सम्द्दी जो भी अवश्चक कार हैं जैसे अतरिक्द कश्शाओं का नि प्राम्शभा के द्वारा भी धन प्राद किया सकता है या समुदाय का सहयोग मांगा जा सकता है समुदाय में स्वेच्छा से बहुत सारे लोग हो सकता है कि उसे सहयोग प्रदान करें प्रतेक वर्स सेच्चिक सत्र के प्रारम में विद्याले की वार्षिक कार्योजना बनाना एवं उसका क्रियान्वेन करना प्रतेक वर्स सेच्चिक सत्र जब भी प्रारम हो जैसे जुलाई से प्रारम होता है प्रारम होने पर विद्याले की वार्षिक कार्योजना को बना लेना जिससे की संपूर्ण वर्ष सभी कारस उचार रूप में चलाया जा सकें विद्याले में गत्विदियों योम्-खेल कूदों का यजन करना जैसे सेच्चिक·जागूटा कारिकम, मेला खेल प्रतिवकिता आदि कुगि इन कारिकमों में बच्चों की अधिक रूची होती है तो ऐसे कारिकमों का यजन विद्याले में किया जा सकता है संग्रे रेजिस्टर यों कैस्ट बुक को बनाना संग्रे रेजिस्टर से ताथ पर है स्टाक रेजिस्टर स्टाक रेजिस्टर में सारी चीजें जो भी विद्याले के अंतरगत संसाधन क्रे किये जा रहे हैं उनका संपूर्ण विवरन होना चाहिए यदि यो संसादन किसी प्रकार से नस्ट हो गए हैं तो उनका भी विवरण संगर रिष्टर में दिया जाना चाहिए साथी साथ वित्ती लेखा जोगा कैस बुक में पूर्ण रूप में होना चाहिए जिसका समय समय पर ग्राम सिक्षा समय इजाज करें ग्राम के विकास है तु सिक्षा योजना बनाना एवम इसका क्रेंवन करना विद्दैले के विकास है तु स्रविक्षा योग एवम अनुदान देने है तु समुदाय को अप्रेजित करना विद्धाले विकास मेंधी विद्धाले अपने विती संसादनों द्वरा किसी प्रकार से पूर्ति नहीं कर पा रहा है तो वह समुदाय से अनुदान देने के लिए कह सकता है या समुदाय को अपयरित किया सकता है या जहाँ पर वित्ती अरंदान की आशक्ता नहीं कि यो स्थरमिक सहयोग के माद्यम से ही कार किया सकता है वहाँ पर समुदाय का समिक सहयोग देने के लिए भी समुदाय को अपेरित किया जा सकता है सिक्षा समित की मासिक बैठकों की अद्यच्यता करना सचिव को समय समय पर परामर्ज देना अर्था जब भी उसे आव सकता मैशूस हो तो ऐसा आवशक नहीं है कि एक मामे की वाल एकी बार बैठक का आवज़न किया जाएगा या ति किसी कार की आउशकता पड़ती है तो एक मा में दो बार भी बैठक आयुजित किया सकती है किन्त इसके लिए सचिव को पूर्व में ही परामर्स देना होगा कि आम बैठक को बुला लिया जाए शिक्छा समित की बैठक में सबी सधत्सें की उपस्तिती सुनश्चित करना सचिव के साथ मिलकर विद्दयाले के वित्ती कोष का संचालन करना सिक्षा समित की मासिक बैठक में सर्फ सम्मत से लिए गया निर्णेओं में महत्त पुर्ण भूमिका निर्वा करना यह निर्णों का अनुपालन करवाना अर्थात जो भी निर्णे लिए गए उस बैठक में उन बैठकों में जो निर्णे लिए जाते हैं उनको लिपी बद्दी भी कराना अर्थात उनका अभी लेक तयार करना और साथ ही साथ उन निर्णों को कितनी अच्छी प्रकार से क्रियानवित किया गया इनकी भी देख रे गए निर्णे को पूर्ण रूप में अनुपालित किया गया की नहीं किया गया यादि कुछ खामिया रहे गई हैं तो पुना इस बैठक में निर्णे लेकर उसे अग्रिम कारवाई है तो अभिलेकित कर दिया जाता है ग्राम सिक्षा योजना का क्रियानवन का अनुश्रवन आउलोकन एवँ अनुगमन करना ग्राम सिक्षा योजना के अंतरगत जो भी कारिकम चलाय जा रहे हैं उनका पूर्ण आउलोकन का कार अध्यक्ष का है सच्चु के कार्यों दायतु सच्चु का पहला कार मना गया कि अदक्ष के परामर से सिक्षा समित की मासिक बैटकों को आहुत कराना अथा जब भी अदक्ष परामर से सच्चु को तो सच्चु मासिक आम बैटकों को आहुत करेंगे सिक्षा समित्य की मासिक बैटकों में लिए गए निर्णियों के क्रियानवन में महत्तपुर्ण भूमिका आदा करना अध्यक्ष के साथ मिलकर विद्याले के वित्ती कोष्ट का संचलन करना एवं वित्ती लेखा जोका को सिक्षा समित्य की मासिक बैटकों की कारवाही में प्रस्तुत करना अर्था जो भी वित्ती खर्चे हैं या वित्ती वै किये गए हैं उन वै का पूर्ण विवरण जैसा मैंने अभी कुछ दिर पहले चर्चा की थी कैस्बुक जो होगी उसमें पूर्ण विवरण मिल जाएगा वर्थ भर का वित्ती वै का उस विवरण को समित्य के सम्मुक रखना जिसे की समित्य के सारे लोग देख सकें कि किस मद में यकिन-किन मदों में कितना वै किया गया है और वै सही प्रकार से या उचित रूप में किया गया है कि नहीं किया गया इसकी भी जाच परताल समित्य के द्वारा की जाती है सिक्चा समित्य की माजसिक बैठकों में विद्दैले सुधार योजना प्रस्तोत करना एवं ग्राम सिक्चा योजना मनाने में, jakieवं क्रियान्वें में महत्तरपुर्ण भूमिकानी मना ग्राम सिक्चा समित की बेठक हो उस बेठक में विद्याहलेजिए सुधार योजना प्रस्तुत करने का अत्तरदाइत व सच्यू का मना गया चुकि इसलिए सचीव का उत्तर दैट माना गया कि पूर्ण रूप से हों प्रत्यक्ष रूप से सिक्छा से सम्मंदित व्यक्ति यहां पर सदस्चीव ही होता है जिसके कर्ण माना गया कि विद्धयाले सुधार यूजना को वह भली भात भना सकता है और विद्याले संबंदी जो भी आव सकता है उनसे वह भली भात परचित होता है इसलिए वह विकास या सुधार संबंदी योजनाओं को सही रूप में जानता है इसलिए उनको सही रूप में वही व्यक्ति प्रस्तोत कर सकता है विद्याले में बच्चों का सत्प्रस्थ नामांकित हो यदि ग्राम में कुछ बच्चे नामांकित नहीं हैं तो अदेख्ष को सूचित करना जिससे कि सभी बच्चे ग्राम के जो हैं वो विद्याले में नामांकित हो सकें और जो नामांकित विद्यारती हैं ऐसा चुकी देखने में कई बार मिलता है कि बहुत सारे बच्चे केवल मिड़े मील के लिए विद्यालियों में आते हैं और इसके पश्चात पुना चले जाते हैं तो इस प्रिकार के अगद विवस्ताएं या प्रश्चलन विद्याले में हैं तो यह उत्तरदाईत तो सचीव का है कि वे ध्यान रखे साथी साथ अध्यक्ष को आउगत कराएं कि जो भी विद्यारती विद्याले में नामांकित हैं उनकी पूर्ण उपस्थिती भी हो और भी उनकी अनुपालन करवाना सदक्स सचिव का कारह है रहे हैं कि ग्राम शिक्षक वर लिए और की प्रकार से विद्याले में लागू किया रहे साथ संधियों को सहयोग देना कि सिख्षक का ही जिसकी सिख्षक का ही पूनुत तरदाईत के साथ जो भी वहां करेड़वत शिक्षक, उनका उत्तरदाईत्न हम्हें कि वह मैं सिक्ष्य सम्हित्य के नाम से बैंक खाता खुलवानां तद्धक्षक्ष मेरम स उन्हार बैंक क्षा किसी बैंक खुलवाना जिसके संपूर्ण वित्ती लेने देन जो भी होंगे उनका पूर्ण विवरण उस cashbook में उस bank की cashbook में देखाया सकता है साथ इसाथ धन्राश की जो भी निकासी होगी या किसी को दिया जाएगा उसमें जो चेक या नगत जिस भी रूप में दिया जा रहा है उसमें अध्यच युम्सचिव के संयुक्त हस्ताक्षर का होना आवश्चक माना गया चुकि जब तक यह ऐसा प्रवधान इसले किया गया कि जब सब्सक्राइव और प्रदान दोनों साथ मिलकर कार नहीं करेंगे कोई एक व्यक्ति का ही सौमित तो ज्यादा होगा तो निश्चत रूप से कहीं ने कहीं वित्ती गर्वणियां देखने को मिल सकती हैं इसलिए दोनों को समान उत्तरदाय तो दिया गया कि दोनों वेक्त मिलकर जो भी विद्याले के वित्ती खर्च है उन खर्चों का विवरण रखें साथ इसाथ खाते का संचालन सुनिश्चित रूप से करें तो निश्चित रूप से यह सरवषिक्षा अभियान कारिकम जो वर्स 2000 में लागू किया गया था इस कारिकम के अंतर के जो गरामेद्स खर्चा समिति जो गठ्थित की गई विद्याले के लिए उन गरामेद्स खर्चा समितियों के माद्यम से यह प्रयास किया गया पहला प्रयास यह था कि समुदाय की सक्री यूम पूर्ण से भागिता ली जा सके दूसरा प्रयास यह था कि ग्राम स्तर पर गुणवत्ता युक्त सिक्षा बच्चों को प्रदान गिया सके साथ ही साथ समुदाय की लोगों का प्रतिभागिता ली जा सके ह। चुकि कई बार ऐसा होता है कि लोग कहते हैं कि मैं उस समित में नहीं हूँ या मेरी बात नहीं सुनी जाती या मेरा उसमें प्रतिभागिता नहीं है नहीं तो मैं उन विवस्ताओं में सुधार ला देता इस कारण इस समित के अंतरगत सभी को ये समान अशर दिया गया कि वह सदश्च चैनित हो सकता है सदश्च के रूप में जो भी उसके सुझाओ होंगे वो सुझाओ समित के माद्दम से अनुपालन में लाए जाएंगे और ये देखा जाएगा कि उनका अनुपालन कितनी भली भाती प्रकार से हो रहा है कि नहीं ये धान रखना आवशक है कि ग्राम सिक्चा समित यदि किसी प्रकार के कोई गरवडियां करती है तो इनकी सिकायत जैसे कई बार या देखने को मिलता है कि वित्ती गरवडियां कई ग्राम सिक्चा समितियों दोरा की जाती है तो इन जो भी इस प्रकार के वित्ती लिखे जोखों में हेरा फेरी की जाती है तो इन हेरा फेरी की जानकारी सम्मंदित खंड विकास अधिकारी या खंड सिक्चा अधिकारी को दियाया सकता है के द्वारा सुचार हूं सहीं प्रकार से की नई किया रहे हूं divers इस रूप से सरकार कゃ बाव काई करा प्रावकारी प्रयास दिसके मादपनसे एक ओर तो समुदाय को जोड़ा जा रहा है और दूसरी ओर समुदाय की जो विशमताइं हैं उनको भी दूर करने का प्रयास क्या जा रहा है तो मैं आसा करता हूं कि आज की चर्चा आपके लिए लापकारी रही होगी पुना आप से किसी अन्यविशय पर चर्चा के लिए मैं से स्टूडियो पर आप से फिर मिलूँगा तब तक के लिए धन्यवाद